राजस्थान स्टेट क्राइम रिकोर्ट वीरो का एक आकड़ा है जिसमें महीला प्रताडना के 40 प्रतिशत मामले जो है वो फेक निकलते हैं इन दिनों राजस्थान की राजदानी जैपुर में एक मुहीम तेजी पकड़ रही है वो है पुरुष आयोग बनाने की इंटरनेशनल एथलीट है रिचा सेनी एंट्रप्रनौर भी है और पॉलिटिकल पार्टी से भी जुड़ी है वो बहुत जलिस पामले पी आईल लगाने वाली है रिचा जी थोड़ा पहले अपने बारे में बताईए कैसे स्पोर्ट से एक्टिवजम में आप आई सबसे पहले धन्यवाद देना चाहूँगे मैं आप लोगों को कि आप लोग उसके कवरेश के लिए है मैं रिचा सेनी सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगी कि मैं स्पोर्ट से रही हूं और एथलीट थी मैं स्प्रिंटर थी तो बशपन से सोशल थोड़ा सा बिकिस जो स्पोर्टीज होते हैं वो लोग बहुत ज़ादा सब को एक साथ लेकर चलने पर बिलीव रखते हैं और emotional होते हैं बट strong होते हैं mentally तो हम लोग हमेशे हैं सोशते हैं कि सब लोग एक साथ हैं किसी के साथ में कुछ गलत नहीं हूँ और खेल भावना से हम लोग सब की मदद के आगे जाते थे तो वो धीरे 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 जाके आगे बढ़ती गई फिर महरानी कॉलिज से मैं पास आउट हुई तो वहां पे भी मैं स्पोर्ट सेकेटरी थी वहां से थोड़ा सा टंड अप हुआ कि आगे निकले पॉलिटिकल पार्टी में आए प्रदेश प्रवक्ता भी रही में बीजेपी युवा किसान मोर्चा में फिर उसके बाद में कोवेड आया तो कोवेड के अंदर थोड़ा सा मैं फिर रीडाउट करने लगी कि हम वोमेंस आक्चली स्ट्रॉंग हो गए हैं लेकिन सम्हाव सम्वेर जो केसे जा रहे थे तो वो इस तरीके से आ रहे थ तो मैं बहुत हर्ट हुई थी और उन्हीं दिनों में ये सब चीजे मेरे आस पास में चल रही थी तो मेरे बहुत क्लोज दोस्त भी थे भाई भी थे तो वो लोगों ने सुसाइड अटाइम करना लड़कों के लिए इतना इसी हो गया कि कुछ वो पेस ही नहीं कर पा रहे गया एनको ये समझ में आ रहे था कि जो कन्यादान में आ रहा था वो दहेच कैसे हो गया मंपी के ओपर, सिस्टर के ओपर ऐसे-इसा ऐलेगेशन लगाए जा रहे थे कि वो लड़कों को कुछ भी समझ में आ रहा था तो मैं थोड़ा सा उसीज की वजह से मैं थोड़ा सा हुई, I thought कि थोड़ा सा अपनको help करना चाहिए, थोड़ा आगे आना चाहिए, फिर पहले मैंने कोई आयोग की मांगनी करी थी, मैं normal चल रही थी में पास में, क्योंकि शुरू सी थोड़ा सा active थी socially, तो थानों में जाना शुरू करा, वहाँ cases देखे, काउंसलिंग्स करी, तो कुछ काउंसलिंग्स के अंदर मैं विन भी रही, कि उनकी आज बहुत happily successful marriage है, जो मतलब इस तरीके से एक दूसरों को देखना भी पसंद नहीं करते थे, आज उनके तो कहिना के आपको लगता है कि जो महिलातियाचार के मामले हैं, और खासकर के दहेच के जो मामले हैं, उसके अंदर हाई कोट ने भी कही अपनी टिपनियों में जो है, वो पुलिस को एक न्यूट्रल जाच और उस पहलू के लेका है, किस तरह से लीगल आसपेक्ट आप कि तो कि एक मोर्चा वो भी है, जो ये कहता है कि पुरुष जो है, जो समाद जो है वो पुरुषवादी है, और कही न कहीं इससे बढ़ावा मिलेगा ऐसे पुरुषों को, इस तरह क्राइम जो इन्वाल रहते हैं, देखिए, मैं आपको एक चीज बताऊंगी, हम लोगों के 1952 के अंदर Indian Constitution Act के तहर ये बनाया गया था योग, महिला योग, जो कि केंदर में बना था, ये किसी स्टेट को लिए, मतलब कमपलसरी नहीं किया था, लेकिन सब इस स्टेट ने इसको एडॉप्ट किया, उस टाइम पर महिलाओं की जो इस्तिती थी, वो इतनी प्रताड़ि थी, कि वो बाहर भी नहीं निकल सकती थी, और ये बात तो बोलना बहुत बड़ी बात है किसी सस्राल के अगेंस्ट, कि वो अपनी सस्राल के अगेंस्ट बोले, जिन्दा तक जला दिया जाती थी, लेकिन अगर हम आज देखें, तो महिलाओं इतना स्ट्रॉंग हो गई हैं कि जब आज अगर मैं बोलू कि आपी की फिल्ड के अंदर बहुत सारी वोमेंस, क्या बोलते हैं, रिपोर्टर्स हैं, जर्नलिस्ट हैं, दो आर डूइंग वेरी फेंटास्टिक जॉब, वोमें इंपावर्मेंट का मतलब में ये नहीं समझती कि आप महिला को कमजोर समझे महिला आज बहुत शक्ति शाली हो चुकी हैं, आज हम राजस्तान के उस प्रदेश में जहां पर वसंदरा राजे जी मुख्य मंत्री बन कर आई हैं, आज हमारी रास्टपती हैं मुर्मू जी, वो रास्टपती हैं, तो महिला ये स्ट्रॉंग हैं, लेकिन अगर हम ये बात बूले कि मैं हर महीला को इसके अंदर नहीं कर रहे हूं क्योंकि मैं सबसे पहले केस लेने से पहले मैं रीड करती हूं मैंने कई केसे ऐसे भी छोड़े हैं जिसे मुझे जब लास मोमें पे पता चला कि लड़का गलत है मैंने वो केस ही मना कर दिया I'm not against for women, neither I'm against for the men I'm actually thinking for and in the favor of on the gender equality उसके लिए लेकिन रिजाजी अलड़ी कोट्स है मतलब इसके लिए आयोक से आपको लगता है कि वो कर जो जो ग्रिवायन का रुड्रेसल है वो थोड़ा तेज हो पाएगा इसलिए बिलकुल होगा, अभी recently मैं आपको एक केस बताती हूँ क्योंकि नॉर्मली दहेश के केसे जो होते हैं जो हमें कॉम्बो पहक लगाते हैं I'm sorry to say मैं किसी अधिवक्ता को personally intimate नहीं कर रहे हूँ लेकिन actually यह होता है कि लड़की के पास में दहेश का केस होता है और अपने domestic violence का होता है और प्रतारित का केस होता है इसके अलावा कुछ नहीं होता है उसकी fight उसके husband से है वो husband को involved ना करके सबसे पहले वो उसके surrounding जैसे उसके mumी हुए, father हुए, भाई हुआ, भहन हुआ, भाभी हुई इन सब को involved करते हैं अगर किसी लेवल के उपर आप सच में प्रतारित हो तब आप कोट में जाओ आपकी counselling होती है उसके लड़कियों को मैंने देखा है चिलाते-चिलाते हुए कि मैं को 40 लाग रुपे दे तो मैं छोड़ दूँगी बट that 15% मीडिया में आता है क्योंकि ये लोग कहीं से भी नहीं छोड़ती है अभी other community के अंदर भी जाके Islamic rule को मैंने देखा उसको पढ़ा और उसके अंदर भी मैंने देखा कि triple तलाक के case को लड़की ने इस तरीके से उसको अपना power बनाके एक innocent लड़के को इस तरीके से फसाया कि उसके पीछे सब लोग पढ़ गए थे और आज उसके अंदर मैं anticipatory bail लेकर आई उससे पहले मैंने उस लड़की से counselling करने की कोशिश करी वो लड़की आज भी हसी आज भी जो मेरा status लगा तो she was laughing like she give the emojis like that I said की ठीक है तुमें जो ठीक लग रहा है वो तुम करो लेकिन सबसे पहले मेरे लिए वर्डिक्ट जो होता है ग्राउंड जो होता है मैं उस पर वर्क करते हूं if ground is okay की yes this girl is actually blaming on her husband or her in-laws which is actually totally a false तब मैं उस case को लेती हूं तो आप कब जो है वो PIL लगाने जा रहे है कौन आपके अधिवक्ता है और आपको क्या लगता है कि उसको लीगल स्टांडिंग कितिनी मिलेगी इस बादे लीगल स्टांडिंग देखे हम कभी भी मैं प्रेडिक नहीं कर सकती है अभी लेकिन मेरे जो अधिवक्ता साहब है मिस्टर संचेत तामरा और उनकी जो टीम है हम सब लोग जो वर्क आउट कर रहे है राजीव जी यूवी जी हम सब लोग अभी यही सोच के चल रहे हैं कि हमें भी PIL पर फोकस रखना है PIL किस तरीके से हम लोग लेकर जाएंगे इस माइड़ोकेट मिस्टर संचेत आमरा ही नोज वेरी बैवल और यस वी आ प्रिपेर फॉर दिस यह मैं साथ में रिचा थी इनका मानना है कि पुर्शो के भी जो प्रॉब्लम्स है उनका जो रड्रेसल है वो तेज हो चुके एक बड़े फिलोसफर ने का है कि समाज जो है वो ब्लैक इन वाइट में रहता है लेकिन हकीकत ही है कि समाज ग्रे में रहता है अलग-अलग problems है उसकी अलग-अलग complications है रिचा का भी यह attempt है कि एक आयोग बने ताकि हर gender की जो बात है वो सुनी जा सके transgender board भी राजिस्थान पहला राज्य था जिसने गटित करा था तो क्यों ना एक ऐसा board पूर्शों के लिए भी हो इस पर debate जारी है फिलाल राजिस्थान के अंदर camera person निखिल चर्मा के साथ जैपूर से जैकिशन चर्मा राजिस्थान तक